hello friends, आप देख रहे हैं सिविल टेक्निकल सॉल्यूशंस। जैसा कि दोस्तों हमने पिछले वीडियो में बात की थी कि कम पैसों में कम खर्च में घर या मकान कैसे बनाएं, तो उस topic पे हमने बात की थी, काफ़ी पॉइंट हमने उसमें बताए थे। तो उस वीडियो का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आप देखना चाहें तो उस पर जाकर देख सकते हैं। आज का जो हमारा topic है वो रहेगा lapping, coupler एंड welding. मान लीजिए कोई कॉलम है, कोई कॉलम को हम ऊपर लेकर जा रहे हैं तो उसके सरिया हमें अब छोटा पड़ गया है, ऊपर हमें और सरिया लगाना है, तो उसके लिए क्या बेहतर है, lapping बेहतर है, coupler या welding बेहतर है, क्या बेहतर रहेगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि अगर हमारा सरिया कम डाई का है तो, तो हम अगर चाहें तो lapping का इस्तेमाल कर सकते हैं, welding का तो करना ही नहीं है। मैं आपको सलाह दूंगा कि welding का तो बिल्कुल ही नहीं करना, उसे एकदम एक तरफ रख दीजिए, उसको तो छुइए मत, करना ही नहीं है उसको, welding बिल्कुल भी नहीं करनी है। coupler या lapping का यूज ही हमको करना है। और बेहतर अगर सबसे बेहतर हमें अगर रहेगा तो रहेगा coupler. Coupler में क्या होता है कि ये एक बोल्ट टाइप का होता है, तो एक तरफ चूड़ी होती है, दूसरी तरफ एक छोटा साइज होता है, उसमें जो है नट होता है। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि कॉलम हो या बीम हो या स्लैब हो, किसी में भी अगर हमें इसकी ज़रूरत पड़े कि हमको जो है कि इसमें ऐड करना पड़े कि सरिया हमें बढ़ानी है और सरिया बढ़ानी है, सरिया हमारी छोटी पड़ चुकी है तो अब हमें और सरिया सरिया बढ़ानी है, तो हमें इसके लिए सबसे बेहतर उपाय कौन सा रहेगा इन तीनों में, welding है या coupler है या lapping है। तो मैं आपको सलाह दूंगा सबसे पहले कि आप जो है coupler का ही इस्तेमाल करें। लेकिन अगर सरिया ज़्यादा डाई की है तो coupler का यूज कर सकते हैं, अगर कम डाई की सरिया है तो हम lapping उठा सकते हैं। अगर आप welding की बात करें तो welding बहुत कमज़ोर हो जाता है। ये देखिए आपको दिख रहा होगा ये welding, तो welding एकदम देखिए, ये अगर इस पर लोड अगर सही से पड़ जाए तो ये आराम से धंस जाएगा पूरा के पूरा। तो ये थोड़ा ये मशीन द्वारा जोड़ा गया है, ये welding जो आपके सामने है तो ये मशीन द्वारा जोड़ा गया है, ये भी बेहतर है। अगर आप मशीन द्वारा अगर welding करते हैं तो थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा ठीक रहता है, लेकिन मेरे ख्याल से आप बिल्कुल भी माने मेरी बात तो welding को छोड़ दीजिए, welding करिए ही मत। या तो overlapping lapping कर लीजिए या फिर coupler का इस्तेमाल कर लीजिए। अब हमारा अगर सरिया हमारा कम डाई का है तो हम lapping का ही इस्तेमाल करेंगे। मान लीजिए कि सरिया हमारा दस डाई का है और हमें अगर lapping करनी है तो जो हमारा lapping होता है दोस्तों, तो वो lapping में कॉलम में जो हमारा रहता है वो रहता है, अगर हम स्लैब की बात करें, जैसे ऊपर topic हमारा स्लैब दिया रखा है, तो स्लैब में हमारा सिक्सटी डी रहता है। अगर बारह डाई का सरिया हम यूज कर रहे हैं तो सिक्सटी डी इंटू बारह, तो सात सौ बीस एम एम सरिया एक दूसरे के ऊपर चढ़ानी पड़ेगी। और इसी तरीके से अगर हम बीम की बात करें, बीम के ओवरलैप की, तो कंप्रेशन जोन में इसका जो रहेगा वो ट्वेंटी फोर डी रहेगा। ट्वेंटी फोर डी अगर बारह डाई का सरिया इस्तेमाल कर रहे हैं तो दो सौ अट्ठासी एम एम एक दूसरे के ऊपर सरिया चढ़ानी पड़ेगी। लेकिन अगर ऐसे ही बीम में टेंसाइल जोन की अगर बात करें तो उसमें फिफ्टी डी रहेगा, तो फिफ्टी डी रहेगा तो बारह की अगर मल्टीप्लाई बारह से करें, फिफ्टी की अगर बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः सौ एम एम, यानी कि टेंसाइल जोन में छः सौ एम एम सरिया एक दूसरे के ऊपर चढ़ानी पड़ेगी। और अगर हम कॉलम की बात करें तो कॉलम में चार फोर्टी फाइव डी रहता है। अगर बारह सरिया बारह डाई का सरिया इस्तेमाल कर रहे हैं तो पाँच सौ चालीस एम एम एक दूसरे के ऊपर सरिया हमें चढ़ानी पड़ेगी, डाई के हिसाब से चढ़ानी पड़ेगी क्योंकि fifty forty five into D दे रखा हुआ है। तो इसी तरीके से अगर हम बात करें कि कपलिंग की अगर अगर lapping की बात करें तो भाई lapping देखो, lapping में क्या रहता है कि सबसे बड़े पॉइंट ये है कि lapping एक जगह बिल्कुल भी ना हो, उसमें एक दूसरे से कट दे रखो। जैसे कि इन्होंने ये करके रखा हुआ है, ऊंच ऊपर नीचे थोड़ा सा करके रखा हुआ, overlapping इन्होंने की है तो ऊपर नीचे कर दिए, तो इसलिए ये ऊपर overlapping हमारी पास रहती है। अगर हम एक ही एक ही सेंटर पे, मतलब एक ही स्टेशन पे अगर सारे चारों सरियाँ एक ही चारों ओवरलैप हमें देने हैं तो एक ही सेंटर एक ही स्टेशन पे दे दिए तो वो गलत रहेगा। क्योंकि अगर हमारा जो पॉइंट, हमारा जो लोड आएगा, कोई सा भी लोड अगर पॉइंट लोड हुआ जो या फिर U D L U B L जो भी हुआ, तो वो लोड हमारा जो है एक ही पॉइंट पर आएगा। और अगर इसी तरीके से हम बात करें, जैसे इन्होंने दे रखे हैं दो ऊपर काट दिए दो नीचे काट दिए ओवरलैप, तो अगर इस तरीके से देंगे तो हमारा लोड डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब बट जाएगा। तो लोड अगर हमारा बट गया तो हमारा कॉलम वहाँ पर मजबूत रहेगा। तो ओवरलैप इस तरीके से करेंगे। लंबाई उसकी कैसे निकालेंगे ये मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। और अगर इसी पॉइंट पे बात करें कि भाई coupler की अगर बात करें तो coupler हमारे लिए बेस्ट इसलिए रहेगा क्योंकि ज़्यादा डाई का सरिया अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो हमें coupler का यूज करना ही पड़ेगा। क्योंकि मान लीजिए कोई बीस डाई का हम सरिया इस्तेमाल कर रहे हैं, अब हमें फिफ्टी डी हमें लेना है, तो बीस डाई में एक मीटर हो गया, एक मीटर हमारा सरिया ओवरलैप चढ़ जाएगा। तो एक मीटर हमारा सरिया कितना वेट हो गया उसका, आप तो जानते हैं इस वक्त सरिया का क्या रेट है, सरिया हैवी रेट होती जा, होती जा रही है। तो अगर हम coupler उसमें इस्तेमाल उठा लेंगे, coupler का एक पीस उठा लेंगे तो हमें वो कम पैसे में, कम कॉस्ट में पड़ जाएगा। तो इसीलिए हमारे लिए जो बेहतर है, अगर coupler हमारे लिए सबसे बेहतर है। coupler इसलिए बेहतर है, अगर जितने भी हैवी स्ट्रक्चर होते हैं, बिल्डिंग्स होती हैं, तो वहाँ पर हम अगर इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर coupler का ही इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वहाँ पर सरिया जो है वो हैवी लगाई जाती है, बीस डाया, पच्चीस डाया, तीस डाया, ट्वेंटी फाइव एम एम या फिर थर्टी एम एम या थर्टी फाइव एम एम। मैंने अब तक जितना काम कराया है उसमें फोर्टी एम एम तक सरिया मैंने इस्तेमाल किया है। फोर्टी एम एम का सरिया अब हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अब हमको ओवरलैप देना है, अगर हम lapping देंगे तो lapping में हमारा कितना सरिया जाएगा, मान लीजिए फिफ्टी डी लगाना है हमको, फिफ्टी डी अगर डाया हमारे पास कितना है चालीस का, तो फिफ्टी पाँच चौक बीस, दो मीटर, दो मीटर सरिया हमारा चालीस डाई का जाएगा। कितना हैवी वेट हो जाएगा हमारा, कितना वेट जाएगा। अगर हम उसी इस्तेमाल से बात करें कि भाई हमको coupler उठा लें अगर मार्केट से, coupler का हमारा एक पीस जो है हमें कम पैसों में प्राप्त हो जाएगा। तो इसलिए मैं आपको सलाह दूंगा कि अगर आपका कम डाई का सरिया है तो आप ओवरलैप इस्तेमाल कीजिए, और अगर मिनिमम डाई का है, मतलब ज़्यादा डाई का है, मैक्सिमम डाया आपका है कि भाई ट्वेंटी एम एम या फिर ट्वेंटी फाइव या थर्टी एम एम या थर्टी फाइव एम एम, तो फिर आप coupler का इस्तेमाल कीजिए। coupler उसमें, अच्छा coupler क्या होता है मैं आपको बता दूँ, coupler में एक तरफ तो बोल्ट होता है, बोल्ट जो बोल्ट होता है वो बोल्ट होता है, उसमें महीन वाली चूड़ी होती है, और एक तरफ होता है नट, नट होता है उसकी लंबाई ज़्यादा बढ़ा देते हैं, इधर बोल्ट की लंबाई ज़्यादा बढ़ा देते हैं, उसी बोल्ट को उस सरिया से ऐड कर देते हैं। या फिर कुछ लोग ऐसा करते हैं कि सरिया में ही चूड़ियाँ बना देते हैं, मशीन के द्वारा सरिया में ही चूड़ियाँ बना देते हैं, तो वो यूज कर लेते हैं। जैसे ये इस वक्त ये हुआ है, इन्होंने सरिया में ही चूड़ियाँ बना रखी हैं, ऊपर उधर नट चढ़ा दिया है, अब इन्होंने नट में ही उसको कश मतलब कस देना है, वो फिक्स हो जाएगा। तो इसमें ये ये रहता है। तो coupler इसलिए बेहतर रहेगा क्योंकि coupler हमें कम रेट में भी मिल जाएगा, और अगर इंजीनियर्स की बात करें तो वो coupler का ही इस्तेमाल करते हैं। और अगर आप नॉर्मली घर की बात करें तो वहाँ पर आप ओवरलैप चला सकते हैं, लेकिन मैंने जिस तरीके से फार्मूले बताए थे उन फार्मूले के हिसाब से ही आप ओवरलैप लगाइएगा, और एक ही पॉइंट पर बिल्कुल भी ना काटें सरिया को, ऊँचा नीचा मतलब एक ऊपर काट दी तो एक उससे नीचे काट दी, फिर दूसरी उससे बड़ी ऊपर काट दी, इस तरीके से सरिया सरिया का उसमें जॉइंट लगाएं, तभी ओवरलैप करें। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक एंड share ज़रूर करें और हमारे चैनल को subscribe करें ताकि ऐसी ऐसी बहुत सारी जानकारी हम आपको आसानी के साथ पहुँचा सकें।